Hello friends, welcome to all in one education YouTube channel. Haan_clear hai concept. क्या क्लियर है दोस्तों? Clear है कॉन्सेप्ट। दोस्तों हम लोग पढ़ रहे थे मॉडर्न हिस्ट्री। मॉडर्न हिस्ट्री में जो हम लोग पढ़ रहे थे वो हमारा चल रहा था डेनमार्क ईस्ट इंडिया कंपनी को हम लोगों ने क्या कर लिया था, संपन्न कर लिया था, उसे हम लोग पूरा कर चुके हैं। तो आज जो हम पढ़ेंगे वो आधुनिक भारत का इतिहास का पार्ट दस होगा। क्या होगा? पार्ट दस होगा। इसमें हम लोग जो पढ़ेंगे वो होगा दोस्तों Frenchy_East_India_Company, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया इंडिया कंपनी को आज हम लोग जानने का क्या करेंगे दोस्तों, प्रयास करेंगे। तो चलिए बिना विलंब किए हम क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मैंने आपको बताया था कि फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना जो हुई थी एक सितंबर सोलह सौ चौंसठ ईस्वी को हुई थी। किसकी? Frenchy_East_India_Company की स्थापना हुई थी। दोस्तों कहा जाता है कि जब, और हम लोग ये भी देखेंगे कि यही फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया के बीच जो होता है फ्रेंड्स कर्नाटक युद्ध, कर्नाटक जो कुल कितने हुए थे, तीन हुए थे। कितने युद्ध हुए थे? तीन युद्ध हुए थे। उसे भी हम इसी में जानेंगे और जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है। तो मैं पहले आपको बता देता हूँ कि पहला जो कर्नाटक युद्ध हुआ था दोस्तों, पहला कर्नाटक युद्ध हुआ था सत्रह सौ छियालीस से सत्रह सौ अड़तालीस। सत्रह सौ छियालीस से कितना हुआ था दोस्तों? सत्रह सौ अड़तालीस हुआ था। सत्रह सौ छियालीस से सत्रह सौ अड़तालीस। कई किताबों में आपको अलग-अलग डेट मिलेगा, लेकिन ये फ्रेंड्स एकदम सही डेट है, जो कि प्रथम कर्नाटक युद्ध हुआ था सत्रह सौ छियालीस से सत्रह सौ अड़तालीस। और द्वितीय कर्नाटक युद्ध की बात हम लोग कर लें दोस्तों तो सत्रह सौ उनचास, सत्रह सौ उनचास से लेकर के सत्रह सौ चौवन, सत्रह सौ उनचास से लेकर के सत्रह सौ चौवन के बीच क्या हुआ था? दूसरा कर्नाटक युद्ध हुआ था। ज़्यादा कंफ्यूजन लोगों को होता है ये द्वितीय कर्नाटक युद्ध में डेट आपको कई किताबों में अलग-अलग मिलेंगे, लेकिन ये जो डेट मैंने बताया है वो एग्जैक्ट सही डेट है, जो कि सत्रह सौ उनचास से सत्रह सौ चौवन में हुआ था। और थर्ड जो होता है दोस्तों ये होता है सत-, सत्रह सौ अंठावन। कब होता है दोस्तों? सत्रह सौ अंठावन से लेकर के होता है सत्रह सौ तिरसठ। ये जो है दोस्तों थर्ड है। कब होता है? सत्रह सौ अंठावन से सत्रह सौ तिरसठ तक। तो चलिए आप लोग जान लिए कि ये कर्नाटक युद्ध तीन जो हुआ कब कब हुआ। दोस्तों मैं आपको इसे एकदम अच्छे से डिटेल से पढ़ाऊंगा, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम।
क्या? Frenchy_East_India_Company को। तो देखिए फ्रेंड्स, जो फ्रांस था, जो मतलब कि कहा जाता है कि पूरे यूरोप में, पूरा जो यूरोप था दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण जो था, महत्वपूर्ण, सबसे महत्वपूर्ण देश में सबसे पहले फ्रांस था। क्या था? फ्रांस। क्या था? सबसे महत्वपूर्ण देश माना जाता था ये फ्रांस। कहा जाता था कि फ्रांस जब छींकता था, मतलब जब सर्दी लगती थी फ्रांस को, तो कहा जाता तो यूरोप छींकता था। कौन? इसे लगती थी सर्दी तो कौन छींकता था? यूरोप। देखिए यहाँ तक कहा जाता था। और कहा जाता है कि फ्रांस का शासक जो इस समय इसकी स्थापना हुई थी सत्रह सौ, सॉरी, सोलह सौ चौंसठ में, उस समय फ्रांस का जो शासक था, शासक इस समय था लुई। कौन था दोस्तों? लुई चौदहवां था। लुई चौदहवां कौन था? शासक था। लुई चौदहवां कहता था, मतलब कि इसका जो कहना था क्या कि मैं जो हूँ, मैं ही क्या हूँ? राज्य, मैं ही राज्य हूँ और मेरा जो हर बात है, मतलब कि मैं राज हूँ और जो मैं बोलूँगा और मेरा जो बात है वही क्या है? कानून है। ये कौन बोलता था दोस्तों? लुई सोलहवां बोलता है। कई एग्जाम यूपीएससी वगैरह में पूछा जाता था कि ये विचार आपको दे दिया जाएगा और कहा जाएगा कि इनमें से किसने कहा था, क्या कहा था, तो किसने कहा था कि मैं ही राज्य हूँ और मेरा ही बात क्या है? कानून है। तो हम अब आसानी से लगा देंगे कि किसने कहा था, लुई चौदहवां ने कहा था। तो चलिए आगे चलते हैं फ्रेंड्स। ये जो Frenchy_East_India_Company है दोस्तों, ये कोलवर्ट, कोलवर्ट माना जाता है, कोलवर्ट, कोलवर्ट जो है, तो मैं इनका आपको पूरा नाम बता दूं। इनका जो पूरा नाम है कोलवर्ट जो थे लुई चौदहवां का, ये जो है ये कोलवर्ट है। लुई चौदहवां जो है इसका क्या है, ये मंत्री है। कौन? कोलवर्ट। लुई चौदहवां का एक मंत्री है। और कोलवर्ट का जो दोस्तों पूरा नाम था मैं आपको बता देता हूँ, John Baptist, Baptist Colbert, John Baptist Colbert किसका नाम था? कोलवर्ट का पूरा नाम था। जो कौन था? लुई चौदहवां का क्या था? मंत्री था। तो क्या करता है ये कोलवर्ट, लुई चौदहवां जो है, कोलवर्ट जो है ये क्या करता है लुई चौदहवां को, लुई चौदहवां को क्या किया, सलाह दिया। कौन? कोलवर्ट।
कोलवर्ट क्या देता है, सलाह देता है लुई चौदहवां को, बोलता है कि सुनिए ना कि भारत में क्या करें कि भारत में क्यों ना हम भी अपना व्यापारिक कोठी क्या करें, व्यापारिक व्यापारिक कोठी खोल लेते हैं। कौन दे रहा है सलाह यहाँ दोस्तों? यहाँ कोलवर्ट दे रहा है किसको? लुई चौदहवां को बोलता है कि व्यापार करने के लिए चलते हैं, कहाँ? भारत चलते हैं व्यापार करने के लिए। तो अब क्या होता है दोस्तों कि फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी को किसने कहा? कोलवर्ट ने कहा। और किसको कहा? लुई चौदहवां को कहा। तो क्या करता है दोस्तों, लुई चौदहवां बोलता है ठीक है चलिए स्थापना करते हैं। तो इसीलिए एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि फ्रांसीसी फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी का जो संस्थापक माना जाता है, संस्थापक किसे माना जाता है? कोलवर्ट को। किसे दोस्तों? कोलवर्ट को माना जाता है। क्या? संस्थापक माना जाता है। तो चलिए अब आगे चलते हैं। आगे जो हम लोग देखेंगे दोस्तों, अब हम क्या देखेंगे, फ्रांस के उपनिवेश, फ्रांस के उपनिवेश, फ्रांस के उपनिवेश को हम लोग क्या करेंगे, जानने का प्रयास करेंगे। तो कहा मैंने बताया कि सोलह सौ चौंसठ, सोलह सौ चौंसठ में Frenchy_East_India_Company की स्थापना हुई, ये मैंने आपको बता दिया। और ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी है दोस्तों, इसका एक और नाम माना जाता है company des Indes oriental. Company क्या, मैं लिखता हूँ यहाँ, company des Indes, des Indes oriental, oriental, oriental company बोला जाता है किसको दोस्तों? फ्रांसीसी_ईस्ट_इंडिया_कंपनी को क्या बोला जाता है? कंपनी डेस इंडेस ओरिएंटल बोला जाता है। तो चलिए दोस्तों आगे हम चलते हैं और आगे हम जो जानेंगे दोस्तों ईस्ट इंडिया कंपनी क्या क्या चल रहा था, हम लोग उपनिवेश चले थे। अब क्या होता है, कोलवर्ट फ्रांसीसी_ईस्ट_इंडिया_कंपनी जो हम लोग देख रहे थे, कंपनी का जो पहला महानिर्देशक बनाया जाता है, निर्देशक क्या, महानिर्देशक, महानिर्देशक जो बनाया जाता है दोस्तों कंपनी का, वो होता है फ्रांसिस कैरो। क्या होता है? फ्रांसिस कैरो, जिनका नाम होता है फ्रांसिस कैरो। क्या नाम है दोस्तों? फ्रांसिस कैरो है जो महानिर्देशक बनता है। कौन सा? फ्रांसीसी_ईस्ट_इंडिया_कंपनी का बन गया। यहाँ तक हम लोग देख चुके हैं। आप देखिए क्या होता है कि ये तो बन गए कैरो, इन्होंने आप सलाह दिया। किसने सलाह दिया? फ्रांसीसी कैरो। फ्रांसीसी कैरो सलाह दे रहे हैं। आप क्या सलाह देते हैं? इन्होंने सलाह दिया कि अफ्रीका, अफ्रीका और इंडिया और अपना जो है इंडिया दोनों पर बिजनेस करेंगे। क्या सलाह दे रहे हैं कि अफ्रीका और अमेरिका क्या दोनों पर, दोनों पे अपना क्या करना है, बिजनेस करना है। ये सलाह दे रहे हैं। कौन दे रहे हैं? फ्रांसिस कैरो। तो दोनों के बीच क्या होता है, मेडागास्कर पर पहले अपना क्या होता है, कोठी, कोठी स्थापित करते हैं। क्या? मेडागास्कर पर। कहाँ स्थापित करते हैं दोस्तों? मेडागास्कर पर अपना कोठी स्थापित करते हैं। कोठी स्थापित कर लिया, मेडागास्कर पर स्था-, की स्थापना की। और क्या हुआ कि 1666 में दोस्तों, कब? 1666 में प्रयास किया, मतलब कि कोशिश करते हैं, कोशिश, क्या कोशिश किए, 1666 की बातें हो रही हैं आप। इन्हें क्या होता है दोस्तों कि कंपनी को चलाने के लिए उस समय तो क्या होता था, लाइसेंस चाहिए था। उस समय जो हम बात करें, ये मुगल शासक, मुगल शासक जो थे उस समय औरंगजेब होते हैं। तो क्या होता था, लाइसेंस होना अनिवार्य होता था कि लाइसेंस होगा तभी क्या होगा, तुम्हें व्यापार करने की आज़ादी दी जाएगी और तुम क्या कर सकोगे, व्यापार कर सकते हो, व्यापार कर सकते हो। तो अब क्या होता है कि अपना कोर्ट स्थापित किया, 1666 की बात हो गई। अब क्या होता है कि लाइसेंस नहीं मिलता है किसको, लुई चौदहवां है, अभी कौन है, लुई चौदहवां। लुई चौदहवां को क्या होता है, वही बहुत कोशिश करता है, तो क्या हुआ, इसको लाइसेंस नहीं मिला। लाइसेंस, लाइसेंस इसको क्या होता है दोस्तों, नहीं मिलता है लुई चौदहवां को। अब क्या होता है कि भारत का शासक हम बता रहे हैं कि क्या है, अभी मुगल चल रहा है, औरंगजेब को चिट्ठी लिखता है। कौन, किसको लिखा, औरंग, औरंगजेब को क्या लिख दिया गया, चिट्ठी लिखा गया दोस्तों। कौन लिखे, लुई चौदहवां लिखे। लुई चौदहवां क्या लिखे, औरंगजेब को क्या कर दिया गया, चिट्ठी लिखते हैं। और व्यापार करने का क्या करते हैं कि हमको क्या दीजिए, व्यापार करने का हमको लाइसेंस दीजिए, हम अपना व्यापार करेंगे, लाइसेंस माना। और 1766 में के बाद फिर मतलब कि सत्रह सौ छियासठ, छियासठ में गया तो क्या हुआ, लाइसेंस इनको नहीं मिला। फिर 1767 में क्या हुआ, लाइसेंस सत्रह सौ सड़सठ के बाद यानी कि सत्रह सौ अड़सठ में क्या किया गया, इनको क्या दिया गया, लाइसेंस दे दिया गया। कहाँ? सूरत में व्यापार करने के लिए। कहाँ दोस्तों? सूरत। सूरत में व्यापार किए, कौन किए? लुई चौदहवां को क्या कर दिया गया, औरंगजेब के द्वारा सूरत में व्यापार करने का लाइसेंस मिल गया। जो पहली कोठी थी, क्या थी? जो क्या थी दोस्तों? फर्स्ट कोठी थी, पहली कोठी, पहली कोठी थी किसकी? फ्रांसीसी ईस्ट_इंडिया_कंपनी की पहली कोठी थी, जो सड़सठ सौ छः, सोलह सौ छिया, सड़सठ, सोलह सौ सड़सठ में क्या किया गया, चिट्ठी लिखा गया किसको? औरंगजेब को। और सोलह सौ अड़सठ में क्या कर दिया गया दोस्तों? इजाज़त दे दिया गया, ठीक है, क्या करो तुम अपना व्यापार करो। उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक आपके पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे फ्रेंड्स। तो चलिए आज का वीडियो इतना ही। तो फ्रेंड्स हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में। और फ्रांसीसी ईस्ट_इंडिया_कंपनी को मैं कोशिश करूँगा कि आधा ख़त्म कर दूँ, मतलब कि मैं बता दूं कि आपको मैं कर्नाटक युद्ध सोच, सोचता हूं कि कर्नाटक, प्रथम कर्नाटक युद्ध को मैं पूरा कंप्लीट करने का प्रयास करूंगा। तो चलिए दोस्तों, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में।